आज बात करेंगे, what makes things visible, यानि कि जब हम किसी चीज़ को देखते हैं, तो वो हमें कैसे दिखाई देती हैं, तो यह सारा फिनोमेना है, यह फिनोमेना होता है, light का, तो light का एक important role होता है, किसी भी object को देखने के लिए, देखें जब भी आप कुछ देखते हैं, हमारे पास क्य चीज़ें देखते हैं, पेड देखते हैं, पहाड देखते हैं, कुरसी, टेबल, लोगों को देखते हैं, और जो चीज़ें हमारे चारों तरफ उनको देखते हैं, तो यह हम देख कैसे पाते हैं, तो यह हम ऐसे देख पाते हैं, देखिए, जो हमारी eye होती है, यानि कि जो आँख होती है उसके अंधर जो है इस तरह का mechanism होता है कि जब भी कहीं से light टकरा के इसके ऊपर आएगे इसके retina पर आएगी तो उसका जो एक image बनती है इसके retina पर जब आँख पर आती है तो यहाँ पर image बनती हैं आंक के अंदर, जो दिमाग को सिगनल देती है और वहाँ पे इमेज बनके हम उसको देख पाते हैं, अब देखिए कोई बी अब्जेक्ट है, यानि कि जैसे सन है, सन से जो light पर ड्यूज होती है और किसी object पर पड़ती है, तो जो object है उस light को विखेर देता है, चारो वहाँ पे कोई भी light नहीं है, तो अंधेरे में क्या आप objects को देख पाते हैं, नहीं, क्योंकि कोई भी light जो है object से reflect होके आपकी आँख तक नहीं आती, तो इसलिए आप उसको नहीं देख पाते, यानि कि सबसे जो main कारण है किसी चीज को देखने का ये है कि object के जो light उससे exit होगी, या कहें कि light जो उसके ओपर टकराके reflect होगी, हमारी आँख तकाएगी, हम उसी को देख सकते हैं, तो इस तरह से जो light है, light का जो reflection है, हमारी आँख में आता है, उसकी image बनती है, तब ही हम किसी चीज को देख पाते हैं, तो सबसे जो main क्या है इसके अंदर, कि what makes things visible, तो सबसे जरूरी क्या चीज चाहिए हमें, जो light है, तो light अगर टकरागे हमारी आँख तक आएगी, हम उसको देख पाएंगे, अगर वो नहीं आएगी, तो वो हम नहीं देख पाएंगे, तो इस तरह से जो इसका फिनोमेना है, कि हम कैसे देख पाते हैं, light और eye का जो पूरा फिनोमेना है, दिमाख के अंदर जब sensing करता है, औ अभी हम देख पाते हैं, तो यह था what makes things visible, तो thank you वीडियो देखने के लिए, और ज्यादा updated वीडियो के लिए आप हमारे चैनल ग्यान लोपे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं, thank you